नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ मुसकान अजमानी रुख करते हैं यूपी की बड़ी ख़बरु क्योर शाजापुर में यूपी के मुख्य मंतरी योगी आदतनात एक जनसभा को संबोधित करने पहुचे इस दौरान उन्होंने खिरनी बाग में एक जनसभा को संबोधित किया जिसमें शाजापुर महानगर की मेरपत की प्रत्याशी अर्चिनावर्वा समेद भाश्वा प्रत्य के पक्ष में वोट करने की अपील की गई है साथ ही उन्होंने यूपी के वित्त मंत्री नगर विधान सभा से विदायक सुरेश कुमार खन्ना की तारीफ करते होए शाजाहपुर के विकास्पत की चर्चा की है उन्होंने पीड़ाब्यूडी मंत्री जितिन पिसाद और सहका पारिता मंत्री जेपियस राठोर की तारीफ में कहा कि यूपी में सरकार कहीं भी कोई योजना की घोशना करे तो इनका शाजाहपुर में उस योजना को लाने का भरपूर प्रयास रहता है इस दोरान मंच पर जेले के प्रभारी मंत्री नरेंद्र कश्वप जिला सहकारी पैंक के अध्यक्ष धर्मेंद पताप सिंग अवधेश दीक्षित पूर विदायक शकुंदला देवी मौजूद सभी छे भाचपाई विदायक मौजूद रहे तो वहीं सुल्तानपूर में आम आदमी पार्टी प्रत्याशी के जलूस में नाबालिक बच्चों के चुनाव प्रचवार का मामला सामने आये है जिसके बाद डियम जस्जीत कॉर्ड ने मामले का संग्यान लिया और स्डियम और सियो कोड डियम ने जाज सौपी है साती सतता पाय जौने पर पत्याशी के खिलाफ एफ़ाया अर्दर्श करने के बिद्दिश अनिर देश्थिये हैं सुल्तानपूर नगरपाली का चेतर के अंदर नाबालिक बच्चों से प्रचार कराने की एक पर्टिकलर पार्टी की वीडियो और फोटो जो है सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है उसका संग्यान लेते हुए SDM और CEO को निर्देशिक कर दिया गया है कि ततकाल वो इसकी जांच कर ले और यदि किसी प्रकार से आदर्श अचार सहिता का उलंगन या नाबालिक बच्चों को यूज करने का जो है निकले व्यक्ती की गुम हो जाने के लिकित सूचना पुलिस को दी गई है व्यक्ती लक्ष्मनपूर रेलवे स्टेशन से गड़ मुक्तेश्वर से मजदूरी करने के लिए रवाना हुआ था व्यक्ती वाप पर भठे में काम करता था लेकिन भठे पर ना पहुशने पर परिजन द्वारा जगतपूर थाने में लेकित तहरीर दी गई वहीं जगतपूर थाना प्रभारी जगदी शादप ने बताया कि गुम हो जाने के तहरीर मिली है लेकिन अभी तक कुछ फिलाल पता नहीं चल सका है कौन सा थाना पड़ता है आपका क्या समस्था है आपकी केतनी तारीकों गया है यहां से कहां पर काम करते हैं तो अभी तक कोई जानकारी हुई कि नहीं हुई तो अभी तक कहीं कोई पता नहीं चल रहे हुई कि खबर रायवरेली से है जहां दीन शाह गौरा में एक युफ्ती की कोई में लाश मिलने से इलाके में हड़ कम पमचका है बितक की पैचान गौरा बजार निवासी बेबी सोनी के रूप में हुई है लाश मिलते ही परिज रामीडों की मदद से शफ को बहार निकाला थाना ध्यक शरत कुमार ने बताया कि बेबी मांसिक रूप से विशिप्त थी शफ को कबजे मिलेकर फिलाल पुलस ने पोस्ट मॉटम के लिए भेचतिया है वह रिपोर्ट आने के बाद आगे की कारवाई की जाएगी लखनओ के राजजी पुरम में घर में बनी फणीचर की दुकान में भी शणाग लग गई जिसके बाद आग लगने से शित्र में हड़कम होज गया और घर में फसे लोगों को अस्थान ये लोगों ने बहार निकाला कुछ दिन पहले ही घर की दुकान में फणीचर का काम शुरू किया गया था और आग लगने से लाखो रुपए का सामान भी जल कर राख हो गया है जिसके सूचना अस्थान ये लोगों ने पुलिस और फार बिगेट को दी है कास गंज में समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौर ने पहुचे जहां गंज डुडवारा में नगर पाली का परिशत अध्यक्षपत के उमीदवार हाजिम मुनवर हुसैन के पक्ष में अमन पैलस में चुनावी सभा को संबोधित किया और फूल मालाओं के साथ चौन्दी का मुकुट पहना कर बेहत गर्मजोशी के साथ स्वागत किया ज़ौरान स्वामी प्रसाद मौर ने बीजेबी पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि डबल इंजन की सरकार फेल है नगर निकाय चुनाव से ही दोहजार चौबस में भाज़पा की विदाए होगी दिली से आई कुछ युवाओ को गाजयबाद का एलिवेटेड रोड इतना पसंद आया कि युवाओस पर जर्म दिन मनाने आ गए लेकिन पुलिस के निगाह इन पर पड़ गई और पुलिस ने साथ लड़कों को धर्दा बोचा वहें जनमदिन के जश्न का वीडियो वारल हो गया था और एलिवेटेड रोड पर अकसर स्टन्ट और अस्तरा के वीडियो वारल होते हैं जिसको लेकर पुलिस ने अब चौक सी बढ़ा दी है इसके बाद पुलिस ने कारवाई करते हुए एकुल साथ लोगों को गिरफतार किया है देखे कल रात छे तारीक को एलिवेटेड रोड गाजयाबाद पर लगभख साथ लोग तीन मोटर साइकलों से अपना बड़े मनाने के लिए के काटने के लिए पहुँचे इसके बाद यह कि पैण इन तुन बाद जय्के में जो हमारी चैकीँ चलती है और साथ हमारी जो मोबाईले घ्स करती रख दियो ने उनीर लोगों को वहीं पर पकड़ा क्यों को उन्कों खड़ा करके अन्य आने वाले लोगों के जीवन को संकट में डाल रहे थे और इसमें पते की बात यह है कि यह सारे साथो नड़के पांड़ो नगर और दिल्ली के हैं कोई भी यहां गाजियाबाद का लोकन निवासी में है जो सिर्फ इस काम के लिए यहां पर आये थे इंको हिगा सब्सक मिलिया ऑगा आजए है तो वहीं राजधानी लक्नव से सटे 12 बांके जुले के राम पूर भवानई पुर में उपस्वास्ट केंद्र का हाल कावी जाधा बुरा है आलम ये है कि आज तक उपस्वासकेंद्र पर बिजनी तक नहीं आई है उपस्वासकेंद्र में दिन रात मरीजों का जमावरा लगा रहता है तो वही गर्मबती महिलाओं की डिलिवरी भी यहीं पर होती है लेकिन बिजनी ना होने के वज़े से समस्याओ का सामना भी करना पड़ता है स्वासकेंद्र में आने वाले मरीजों का यहीं कहना है क्या कि राम लोगों की समस्याओ का निदान कब किया जाएगा दरहसल स्वासर केंद्र में बिना लाइट के मरीजों का हाल बेहाल हो गया है तो बारा बंकी के उप स्वासर केंद्र की हालत जो है वो बेहाल नजर आई है दरहसल यह वहीं स्वासर केंद्र है जहां पर बिजली तक नहीं आती है यहां पर महिलाओ की डिलिवरी तक हो जाती है लेकिन आच तक इस केंद्र में बिजली नहीं पहुची है निकाय चनाव से पहले गाज़ेबाद पुलिस ने अपने खूफी अतंतर को सक्रिय कर दिया था जिसके बाद पुलिस ने सूचना के अधार पर थाना लोनी और लोनी बॉर्डर शेतर पुलिस ने बड़ी कारवाई करते होए हत्यारों क्या वैद फैक्टरी का भाणा पुलिस ने मौके से हत्यार बनाते हुए दो लोगों को रंगे हाथ पकड़ा पर एक बदमाश इसका नाम सरफराज है वो भागने में कामियाब रहा जिसकी गिरफ्तारी के लिए च्छापे मारी लगातार ज़ारी है थाना लोनी बॉर्डर के चेतर में एक लिला सहवाजपूर एक गाउ है चोकी सेवाधाम चेतर में पढ़ता है यह वहीं पर चेकिंग के दोरान इनलों को सुचिना मिली और उस तरह से इनलोगों ने कारवाई की है जिसमें लोनी और लोनी बॉर्डर की टीम ने जाके से कुल 11 अवैद तमंचे 315 बोरका है साथी साथी का वैद तमंचा 12 बोरका उसके अलावा 14 अवैद अध बने तमंचे वह उनको तमंचे बनाने का उपकरन भी मिला है कुछ पाईप सिस्पतर की चीज वित्यादी चीजे मिली है और अभी इस फरीद को गिरफतार का जेल भ मांच कुराने रूट और आमसाक के अन्य धाराओं में भी मुकदमे पंजिकृत हैं और आगे की भी जो हिनके खिलाफ और अन्य कारवाईयें की जागे निरोधात्मक ताकि इस तरह से छेतर में कोई आसलाहा या फिर अवैद असलाहा ना बना सके या इस तरह की कोई अगत बुजग की हत्या कर दी गई मामला दिलदार नगर ठाना शेतर के मिर्चा गाउ का है जोहा ग्यात बदमाशों ने जोपड़ी में सो रहे बुजग की धारदार हत्यार से गला रेत कर रहत्या कर दी और फरार हो गए जोपड़ी में बुजग का शव लहु लुहान आ रहा और जौनकाली के मताबिक मिर्चा गाउं कर रहने वाला बुजर्ग अपनी जोपड़ी में सोने किया था इसी दोरान बदमाशों ने स्वारदात को अंजाम दिया और फरार हो गए जिसकी सूचना पर पहुची पुलस ने अब मामने की जांश परताद शुरू कर दी है जेंदर बिंद्ध है उम्र लगभग 56 वर्स वह अपनी मड़या में रहता था और रात में किसी समय किसी विक्ति द्वारा उसकी गर्दन पर वार करके उसकी हत्या कर दी गई है संभवत ऐसा प्रतीत हो रहा है परीजनों से भी बातचित की है अभी कोई अभी बड़ा ठोस जानकरी इस बारे में ने मिली है पुलिस की तीन टीम है वहाँ के खाना प्रबारी के नित्वत में तदा शेत्रादिकारी के नित्वत में एक्टिव कर दी गया है तो वहीं बदाईयों में सीम योगी आदतनाथ इसलामिय कॉलज की कारिकर्ता समेलन में पहुचे जहां उन्होंने का कि पिष्टी सरकारों में युवाव के हाथ में तमचे दिये जाते थे जबकि डबल इंजन वाली भाचपा सरकार में उन्हें टैबलेट दिये गए ताकि डिजिटल इंडिया की टीम पर वो अपराद ही नहीं बलकि आत्म निर्भर बने उन्होंने कहा कि पहले यहां केने ताक गौकशी कराते थे लेकिन भाचपा साशन में गौवंच की रक्षा कराई जाती है खबर बुलंच शहर से है जहां कुतवाली खुर्ज़ा नगर इलाके में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी द्वारा आच्चो और सहीता के साथ साथ यातायात के नियमों का भी खुले आमुल लंगन क्या गया है समाजवादी पार्टी के प्रत्याश्वी के द्वारा निकाली जो आ रही बाइक रैली में दुपाहिया बाहनों पर नज़र नाबाली बच्चे आए हैं वही पूरे मामने को लेकरा प्रिशासा ने चुपी साद ली है बिजनौर के पीली बांद के जलाशाए में तीन दिवसिया खेल प्रतियोगिता का आयोजन हुआ है आयोजित हुई प्रतियोगिताओ का शवारा मुरादाबाद मंडल के कमिशनर और टिहरी हाइडरो प्रोजेक्ट के सीमडीराजी विश्रोई वाटर स्पोस ने क्या है उधर सीडियो द्वारा बताया गया कि तीन दिनों तक दोपहड तीन बज़े से लेकर शाम साड़े पाच बज़े तक वाटर स्पोस होंगे इनमें दो प्रकार की बोट प्रतियों गिता होगी जिसमें यूपी उत्राखंड, मदप्रदेश, पंजाब और हरियाणा के साथ ही साथ राज्यों के महिला और पुरुष खिलाडियों के अलग-अलग को लोटी में हिस्सा लेंगी हमारे लिए यह जो आज की शुरुवात हुई है वाटर स्पोर्ट्स की यह बहुत इंपॉर्टेंट है कई मायने में एक तो बिजनौर की जो संभावना है उसको एक्स्प्लोर कर बिजनौर के अड्मिस्टेशन, बिजनौर के जिलादिकारी समय तुनके पूरी टीम एक्स प्रामिल है हमारे जो यहां के जितने फ्ले उनको बढ़िया जगह मिले एक बढ़िया ट्रेनिंग मिले एक अब बहतर वातावरण मिले इसकी भी एक शुरुवात है चोंकर ने जा रहे हैं और इसके वहान है हमारी परेटन की जो संभावना है आप देख रहे पीछे अमान कौंग्रिस की स्टार प्रचारग पूनम पंडित ने भाचपा सपा और बसपा पर तीका प्रहार करते हुए रोड शो किया ज़ुरान पूनम पंडित ने कौंग्रिस पत्याश्री को वोड देने के अपील की वए पूल नगर विकास मंतरी का नाम लिये बिना ही उन पर जोड़़ दार जबानी हमला किया और कहा कि नगर का नहीं करवा पाए मंतरी रह कर भी विकास प्रदान मंत्री जी ने बोला आज बेटी उनकी रो रही है अपने परिवार की बेटी उन्ने नहीं दीख रही है दिली में और वो परचार करने में dengan मणीपुर का दिखाया रहा तो वही कानपूर में महिलाओ से चैन लूट की वारदात करने वाले गैंग का पुलस ने खुला सक्या है पुलस ने चैन लूट गैंग के दो सदस्यों को गिरफतार किया है जिनके पास सोने की चैन बगैर नंबर की मोटर साइकल और एक देसी कटा बरामत किया गैंग ने अब तक कई थाना शेत्रों में चैन लूट की वारदात को अंजाम दिया है इसमें से कुछ घटाएं ऐसी भी सामने आई थी कि इन लोगों ने तमंचा दिखा कर डरा धमका कर चेन चीनी थी इसमें थाना नौबस्ता और एसीपी नौबस्ता की कई टीमें इस गैंग को पकड़ने के पीछे लगी हुई थी कल रात को इसमें से एक टीम को सफलता मिल गई है और प्रताप होटल के पास से इन दो स्नाचर्स को लाइफ चेजिंग में पकड़ा गया है इन में से एक का नाम है राजेश कुमार जो की जनपाद लखनाओ का रहने वाला है इसकी उम्र 35 वर्ष है और इसके उपर जनपाद लखनाओ से 23 मुकदमे है लखनाओ से इसके उपर दो गैंग्स्टर के भी मुकदमे है इस पुलिटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेगे ब्रायन टीवी आप देख रहे हैं प्रायम टीवी सच साहस सरोकार